जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी और आज के इस वीडियो में हम जनवरी से लेकर के जून 2021 के बीच में जो भी हमारे साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ साथ डिफेंस से जुड़े हुए करंट अफेयर के प्रश्न हैं, उन सभी प्रश्नों को हम लोग करेंगे डिस्कस। तो करंट अफेयर का यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। टारगेट रखते हैं 1000 लाइक का और आशा करते हैं कि आप लोग इसे पूरा जरूर करेंगे। इस वीडियो की जो पीडीएफ है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV Guruji पर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि सीआरपीएफ में शामिल की गई डीआरडीओ के द्वारा निर्मित बाइक एम्बुलेंस का नाम क्या है? तो इस एम्बुलेंस का नाम है यहाँ पर रक्षिता, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की आपकी एम्बुलेंस है जिसका निर्माण डीआरडीओ के द्वारा किया गया है और इसका यूज हमारे सीआरपीएफ के जवानों के द्वारा किया जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सिपरी के द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश सैन्य खर्च के मामले में दुनिया में शीर्ष स्थान पर है? तो इस देश का नाम है अमेरिका, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। यानी कि अमेरिका जो है वो अपनी सेना पर सबसे ज़्यादा खर्च करता है, चाइना इस मामले में दूसरे स्थान पे है और हमारा देश भारत इसमें है तीसरे स्थान पर। सिपरी के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है और सिपरी का पूरा नाम है Stockholm International Peace Research Institute. Video में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल है हमारा संडे और संडे के दिन Unacademy के दिन Unacademy के ऊपर आप लोग यहां पर सब्सक्रिप्शन को जीत सकते हैं। ध्यान रखिएगा, दिन में 12 बजे SSC कैटेगरी में आपका एक कॉम्बैट होता है, इसमें टोटल आपके 50 प्रश्न होते हैं और इन पचास सॉरी छत्तीस प्रश्न होते हैं और इन 36 प्रश्नों को आपको सॉल्व करने के लिए 50 मिनट का टाइम मिलता है। ये टेस्ट बिल्कुल फ्री होता है, तो बस आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, उसके बाद में इसमें इनरोल कर लेना है। अगर आपकी इसमें टॉप रैंक आती है, यानी कि 1 से लेकर के 500 के बीच आपकी रैंक होती है, तो आप यहाँ पर फ्री में सब्सक्रिप्शन जीत सकते हैं। अगर आपसे कोई कोड पूछा जाएगा तो आप सिंपली यूज़ करिएगा कोड KV10, इससे आप इसमें इनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy के ऊपर मेरी डेली लाइव क्लासेस भी होती हैं, तो उसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरी प्रोफाइल का लिंक मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, जिससे आपको आने वाली मेरी हर लाइव क्लास की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उसमें शामिल होकर के अपनी तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकें।
Unacademy के ऊपर अगर आपको कोई भी कोर्स खरीदना हो तो ध्यान रखिएगा, एक बार आप मुझसे कांटेक्ट जरूर करिएगा, जिससे मैं आपको किसी भी कोर्स के ऊपर यहाँ पर मैक्सिमम Discount दिला सकता हूँ। तो अगर आपको यूपीएससी कैटेगरी में, SSC में, रेलवे में, बैंक में या फिर Unacademy के किसी भी कैटेगरी में कोई कोर्स परचेज करना है तो आप एक बार मुझसे कांटेक्ट जरूर करिएगा, जिससे आप लोग यहाँ पर मैक्सिमम Discount को अवेल कर सकें। तो चलिए अब वीडियो में बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में भारत ने किस देश के साथ 12 सुखोई 30 एम के आई और 21 मिग 29 लड़ाकू विमानों की खरीद का निर्णय लिया है? तो ये हम खरीदेंगे रसिया से, यानी कि ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, टोटल हम लोग 21 मिग 29 और आपके 12 सुखोई 30 एम के आई जहाज़ों को यहाँ पर परचेज करेंगे। इसका निर्माण रसिया की एक कंपनी है जिसका नाम है रोसोबोरोन एक्सपोर्ट, उसके द्वारा किया गया है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस स्पेस एजेंसी ने एक साथ एक सौ तिरालीस सैटेलाइट लॉन्च करके इसरो के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है? तो 15 फरवरी यानी कि वैलेंटाइन डे के एक दिन बाद इसरो के द्वारा 2017 में कुल मिलाकर के 104 सैटेलाइट लॉन्च किए गए थे, जो कि दुनिया में अभी तक अधिकतम थे। लेकिन ये जो हमारे स्पेसएक्स के इलोन मस्क हैं, इनके द्वारा ट्रांसपोर्टर वन मिशन के अंतर्गत एक साथ एक सौ तिरालीस सैटेलाइट को लॉन्च कर दिया गया और इन्होंने इसरो के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में डीआरडीओ के द्वारा B L S R L A M missile का सफल परीक्षण किया गया, तो ये हमारे किस प्रकार की मिसाइल है? तो ध्यान रखिएगा, ये हमारे यहाँ पर सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो उड़ीसा में जो इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज है वहाँ से इसका परीक्षण किया गया। और ध्यान रखिएगा इसका फुल फॉर्म, तो इसका पूरा नाम है vertical launch short range surface to air missile, तो बी हो जाएगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में हमारे देश ने किस देश को 100 करोड़ रुपए का जो गश्ती जहाज है जिसका नाम है पी एस जोरोस्टर, इसे दिया है? तो ये हमने दे दिया है सेशल्स देश को, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो सेशल्स की बात करते हैं तो राजधानी विक्टोरिया में मिलेगी, मुद्रा यहाँ की है रुपया। अगला प्रश्न है कि भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है इसने किस नाम से अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पोर्टल को लॉन्च किया? तो इसका नाम है यहाँ पर सुपेश। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो उस समय के जो हमारे मुख्य न्यायाधीश थे जिनका नाम था शरद अरविंद बोबड़े जी, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया। सुपेश का मतलब होता है कि supreme court portal for assistant in court efficiency, यानी कि सुप्रीम कोर्ट की जो एफिशिएंसी है उसको और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए इसको लॉन्च किया गया है।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में मानसिक स्वास्थ्य के लिए किस डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया? तो इसका नाम है यहाँ पर मानस, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये जो आपका मानस नाम का प्लेटफॉर्म है, इसको निमहंस बेंगलुरु ने सीडेक के साथ मिलकर के डेवलप किया है। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो इसका पूरा नाम है mental health and normalcy augmentation system. तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा मानस करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा एक्वा किसानों के लिए इलेक्ट्रॉनिक मार्केट प्लेस ई संता को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है हमारे वाणिज्य और उद्योग मंत्री, नाम है इनका पीयूष गोयल। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, ई संता का मतलब होता है electronic solution for augmenting N A C S A farmers trade in aquaculture. तो जिस प्रकार से आपने पढ़ा होगा ई नाम के बारे में, उसी प्रकार से ये पोर्टल आपके एक्वा किसानों के लिए लॉन्च किया गया पीयूष गोयल जी के द्वारा। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत ने गगनयान मिशन पर सहयोग के लिए किस देश के साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता हमने फ्रांस के साथ में किया है। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो टोटल हम लोग यहाँ पर 2022 में अपने देश से एस्ट्रोनॉट को भेजेंगे स्पेस में, और ऐसा पहली बार होगा कि जब भारत अपने देश से यात्रियों को स्पेस में भेजेगा। तो फ्रांस के साथ में हमने समझौता किया है, ये होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस राज्य में भारत की जो पहली फ्लोटिंग एलएनजी स्टोरेज और रीगैसिफिकेशन यूनिट है, इसकी स्थापना की गई? तो काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसकी स्थापना महाराष्ट्र में हुई है। ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो इसको हमने सिंगापुर से लिया है और महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में ये पहुंचा था। मुख्य रूप से इसका काम होगा कि जो हमारे यहाँ पर पाइपलाइन बिछाई गई है उसमें ये आपके एलएनजी का वितरण करेगा। तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस शहर में डीआरडीओ के एकीकृत हथियार प्रणाली डिजाइन केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो इसका उद्घाटन अभी हुआ है हैदराबाद में, यानी कि हमारा ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, जो हमारा डीआरडीओ है उसके द्वारा कमांड और कंट्रोल सिस्टम, इसके साथ साथ जो आपके सरफेस टू एयर मिसाइल होती हैं उनके डिजाइन और डेवलपमेंट के लिए हैदराबाद में इसका उद्घाटन किया गया है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रोजेक्ट लून किस कंपनी की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है? तो ये जो परियोजना है वह आपके अल्फाबेट की थी, यानी कि गूगल की थी। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो जैसे आपने स्पेस एक्स के बारे में सुना होगा कि उनका एक बहुत ही महत्वाकांक्षी मिशन है जिसके अंतर्गत वह लोग 12000 सैटेलाइट को लॉन्च करेंगे और जो भी आपके रिमोट एरियाज हैं वहां पर तक भी इंटरनेट की कनेक्टिविटी को पहुंचाएंगे। तो इसी प्रकार से गूगल का भी ये प्लान था कि हम लोग बैलून के माध्यम से यहाँ पर जो भी रिमोट एरियाज हैं या ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर इंटरनेट की सुविधा देंगे। लेकिन 2011 में शुरुआत के बाद में इस साल जनवरी में इन्होंने ये घोषणा की कि इसे हम लोग कर देंगे समाप्त, तो इसीलिए ये चर्चा में था। सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे के द्वारा किस नाम से भारत की जो सबसे लंबी मालगाड़ी है इसको शुरू किया गया? तो इस मालगाड़ी का नाम है वासुकी। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये आपकी भिलाई से कोरबा के बीच में टोटल 224 किलोमीटर के डिस्टेंस कवर करेगी और इसकी टोटल लंबाई है 3.5 किलोमीटर। तो काफ़ी लंबी ये आपकी ट्रेन है। नाम इसका है यहाँ पर वासुकी, तो ऑप्शन हमारा बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में नैनो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर के द्वारा नैनो यूरिया लिक्विड विकसित किया गया, तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय आपको गुजरात के करोल में मिलेगा, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगर हम लोग बात करते हैं तो ये एक प्रकार का आपका लिक्विड यूरिया है। पर्पज इसका ये है कि जो हमारी यूरिया खेतों में छिड़की जाती है उसकी मैक्सिमम मात्रा आपके पौधों को प्राप्त हो सके, तो इफ्को के द्वारा अभी इसे लॉन्च किया गया है। ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किसके द्वारा अपतटीय गश्ती पोत आईसीजीएस सजग को कमीशन किया गया? तो इसे कमीशन किया है हमारे national security adviser Ajit Doval साहब ने, तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा इसका जो निर्माण है वो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा किया गया और अजीत डोभाल साहब ने इसको किया है कमीशन। अगला प्रश्न है कि भारत के द्वारा अंटार्कटिका के लिए जो चालीसवां भारतीय वैज्ञानिक अभियान है इसको जनवरी में किस राज्य से रवाना किया गया था? तो इसे रवाना किया गया था गोवा से, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो टोटल आपके तिरालीस सदस्य इसमें थे और गोवा में जो आपको मरमुगांव पोर्ट मिलेगा वहां से इसको रवाना किया गया, तो आपका सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जनवरी 2021 में किस शहर में जो भारत का पहला coalition for epidemic preparedness innovation lab है इसका उद्घाटन किया गया? तो इसका उद्घाटन हुआ है हरियाणा में। ऑप्शन हमारा बी ए हो जाएगा करेक्ट। तो उस समय जो हमारे केंद्रीय मंत्री थे डॉक्टर हर्षवर्धन, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस अभिनेता के द्वारा फौजी मोबाइल गेम ऐप को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया था अभिनेता अक्षय कुमार ने, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा अक्षय कुमार इस गेम के ब्रांड एम्बेसडर भी बने थे। और आपको ध्यान रखना है इसका फुल फॉर्म, तो इसका फुल फॉर्म था फियरलेस एंड यूनाइटेड गार्ड्स। तो अक्षय कुमार ने इसे लॉन्च किया था, सी होगा हमारा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि भारती एयरटेल ने किस शहर में भारत का जो पहली कंपनी के रूप में 5G का ट्रायल किया है? तो इसका ट्रायल किया गया आपके हैदराबाद में, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ध्यान रखिएगा पहली बार भारत में 5G का ट्रायल आपके हैदराबाद में किया गया। अगला प्रश्न है कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा किस शहर में तीसरे इंडिया डेवलपमेंट सेंटर सुविधा शुरू करने की घोषणा की गई? तो ये जो सुविधा है वो आपको मिल जाएगी नोएडा में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के नोएडा में मिलेगी। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। इससे पहले माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा बेंगलुरु और हैदराबाद में आपके इस प्रकार के डेवलपमेंट सेंटर का निर्माण किया जा चुका है और अब तीसरा सेंटर ये बनाएंगे नोएडा में। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में भारतीय सेना में कितने वर्षों की सेवा के बाद fast attack craft in fact T eighty one को डीकमीशन कर दिया है? तो इसने टोटल आपके 20 वर्षों से ज़्यादा समय तक भारतीय सेना की सेवा की थी और अब इसको यहाँ पर रिटायर कर दिया गया है। तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किसके द्वारा इनोवेशन सैंडबॉक्स वेब पोर्टल को यहाँ पर लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने सेबी के साथ में मिलकर के, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। तो मुख्य रूप से उद्देश्य यही है कि जो आपके इनोवेशन हो सकते हैं सिक्योरिटीज मार्केट में उसको यहाँ पर बढ़ावा दिया जाए। तो बीएसई ने सेबी के साथ में मिलकर के लॉन्च किया, डी होगा हमारा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ऑक्सफोर्ड के द्वारा किस शब्द को 2020 के लिए हिंदी शब्द ऑफ द ईयर चुना गया? काफी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये शब्द है आत्मनिर्भरता। क्या है? आत्मनिर्भरता है, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में यलहंका एयरफोर्स स्टेशन पर किसके द्वारा एरो इंडिया 2021 का उद्घाटन किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है वो किया हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा करेक्ट। अब आपको ध्यान ये भी रखना है कि यलहंका एयरफोर्स स्टेशन ये आपको मिल जाएगा बेंगलुरु में, और इसका विषय क्या रहा? तो इसका विषय रहा कॉन्सीव इंडिजिनाइज कोलेबोरेट, ये इसका विषय रहा था और आपके बेंगलुरु में इसका आयोजन फरवरी महीने में किया गया था। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस आईआईटी संस्थान के द्वारा कार्बन उत्सर्जन में कमी के लिए स्मार्ट विंडो को यहाँ पर विकसित किया गया? तो ये विकसित किया है आईआईटी गुवाहाटी ने, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस देश ने अपने मंगल ग्रह के रोवर का नाम जुरोंग रख दिया है भाई? तो ये रख दिया है चाइना ने। ऑप्शन हमारा डी होगा यहाँ पर करेक्ट। अब जुरोंग का मतलब होता है अग्नि तारा, यानी कि ये आपके चाइना के हुक्सिंग नामक शब्द से लिया गया है और इन्होंने अपने रोवर का नाम रख दिया है जुरोंग, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है, अच्छा एक पॉइंट आप और ध्यान रखिएगा कि पिछले साल चीन के द्वारा तियानवेन मिशन को लॉन्च किया गया था, तो इसी मिशन में जो रोवर भेजा गया है उसी का नाम इन्होंने रखा है जुरोंग।
अगला प्रश्न है कि डीआरडीओ के द्वारा किस राज्य में Python 5 air to air missile का परीक्षण किया गया? तो इसका परीक्षण हुआ है अभी आपके गोवा राज्य में, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। इस मिसाइल के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि ये हमारे फिफ्थ जनरेशन की मिसाइल है। तेजस विमान से हमने इसका परीक्षण किया है और आपके इजराइल की जो डिफेंस कंपनी है जिसका नाम है रफाइल एडवांस डिफेंस सिस्टम, उसके द्वारा इस मिसाइल का निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस देश के द्वारा नियो जीरो वन नाम से एक रोबोट प्रोटोटाइप को लॉन्च किया गया? तो ये जो रोबोट प्रोटोटाइप है इसको लॉन्च कर दिया है चाइना ने। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो जो आपके लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट वगैरह के कारण मलबे हो गए हैं, उन्हीं मलबों की सफाई के लिए चाइना ने इसे लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस आईआईटी संस्थान में हमारे देश का जो पहला थ्री डी प्रिंटेड घर है उसका उद्घाटन अभी किया है? तो ध्यान रखेंगे इसका उद्घाटन किया गया आईआईटी मद्रास में, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा एक कंक्रीट से बना हुआ थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक पर आधारित घर है जिसका निर्माण आईआईटी मद्रास में किया गया। तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा कितने किलोमीटर लंबे कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन को लॉन्च किया गया? तो ये जो गैस पाइपलाइन है इसकी टोटल लंबाई है 450 किलोमीटर। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस शहर की मौसम विज्ञान वेधशाला को शताब्दी अवलोकन स्टेशन का दर्जा दिया गया? तो ये आपको मिल जाएगी पटना में। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब इस वेधशाला की बात करते हैं तो अंग्रेजों के द्वारा अठारह सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। तो इसी को भी यहाँ पर शताब्दी अवलोकन स्टेशन का दर्जा मिला है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लड़ाकू विमानों के आपातकालीन लैंडिंग के लिए एक्सप्रेस वे के ऊपर दो एयर स्ट्रिप बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो ये राज्य है उत्तर प्रदेश। क्या नाम है? उत्तर प्रदेश इसका नाम है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। देखिए पहली एयर स्ट्रिप इन्होंने लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे के ऊपर बनाई थी और दूसरी इन्होंने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के ऊपर बना दी है। तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा किस देश को ट्रैकोमा मुक्त घोषित किया गया? तो ये आपके लैटिन अमेरिका का देश है, नाम इसका है एल सल्वाडोर। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे डब्ल्यू एच ओ के द्वारा यहाँ पर एल सल्वाडोर को ट्रैकोमा से मुक्त घोषित किया गया है, तो बी हो जाएगा हमारा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस स्पेस एजेंसी के द्वारा शील्ड्स मिशन को सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया? तो ये जो मिशन है इसे लॉन्च कर दिया है नासा ने। तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अब शील्ड्स की बात हुई है तो इसका पूरा नाम है spatial heterodyne interferometric interferometric emission line dynamics spectrometer. और मुख्य रूप से उद्देश्य है कि जो हमारा इंटरस्टेलर स्पेस है या फिर जो आपके सन का मैग्नेटिक बबल है उसके बारे में जानकारी यहाँ पर इकट्ठा की जाए। तो सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा किस मध्य अमेरिका देश को मलेरिया से मुक्त घोषित किया गया? तो इस देश का नाम है यहाँ पर एल सल्वाडोर। ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, यहाँ पर गलती से मैंने आपको ट्रैकोमा वाले में भी बता दिया था अल सल्वाडोर, तो ट्रैकोमा से मुक्त आपके गाम्बिया को किया गया है। ठीक है, थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा आप लोग। ट्रैकोमा से मुक्त यहाँ पर गाम्बिया को किया गया है और मलेरिया से मुक्त यहाँ पर है हुआ है अल सल्वाडोर। और अभी आपका जो चाइना देश है वो भी मलेरिया से मुक्त हो गया है। तो अच्छे से याद रखिएगा, ट्रैकोमा से मुक्त हुआ है गाम्बिया और मलेरिया से मुक्त हुआ है अल सल्वाडोर और चाइना। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कि मार्च 2021 में भारतीय नौसेना के द्वारा आईएनएस करंज को कहां पर कमीशन किया गया? तो आईएनएस करंज को अभी आपके मुंबई में कमीशन किया गया है, यानी कि ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अब इसके बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि मझगांव डाक लिमिटेड के द्वारा project P seventy nine, P seventy five के अंतर्गत इसका निर्माण किया गया। इस सीरीज में इनके द्वारा जो अन्य आपकी शिप बनाई गई हैं उनमें हमारी पहली है आईएनएस कलवरी और दूसरी आपकी है आईएनएस खंडेरी। तो अभी इनके द्वारा तीसरी स्कॉर्पियन क्लास की पनडुब्बी बनाई गई जिसका नाम है आईएनएस करंज, और इसे हम लोग साइलेंट किलर के नाम से भी जानते हैं क्योंकि ये आपकी न्यूक्लियर पावर के ऊपर आधारित होती है, तो इसमें कोई आवाज़ नहीं होती है, इसीलिए इसको साइलेंट किलर भी कहा जाता है। तो ऑप्शन हमारा बी मुंबई होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में किस देश ने लूनार स्पेस स्टेशन बनाने के लिए रूस के साथ में समझौता किया है? तो ये समझौता आपके चाइना ने कर लिया है। ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, चाइना की स्पेस एजेंसी है सी एन एस ए, यानी कि चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। इन्होंने रूस की रॉसकॉस्मोस के साथ में समझौता किया है और इसके अंतर्गत ये लोग एक इंटरनेशनल साइंटिफिक लूनार स्टेशन बनाएंगे। अगला प्रश्न है कि किस देश के द्वारा मौसम और जलवायु परिवर्तन का पूर्वानुमान लगाने के लिए विश्व के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर के निर्माण की घोषणा की गई? तो ये घोषणा कर दी है यहाँ पर यूके ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, आपको ये ध्यान रखना है कि वर्तमान में जो सबसे सुपर शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है वो जापान के पास में है, जिसका नाम है यहाँ पर फगाकू। और हमारे देश में जो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है उसका नाम है परम सिद्धि एआई, जिसका निर्माण हम लोगों ने पिछले साल ही किया था। तो ऑप्शन इसके लिए बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्ट्रेटो लॉन्च के द्वारा किस देश में विश्व का जो सबसे बड़ा हवाई जहाज है इसके उड़ान का परीक्षण किया गया? तो इसकी जो उड़ान है उसका परीक्षण अमेरिका में किया गया, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा इस विमान का नाम है यहाँ पर रॉक। क्या नाम है? रॉक इसका नाम है। और कैलिफोर्निया में जो मोजो मरुस्थल है वहां पर इसका परीक्षण किया गया। तो ए आपका अमेरिका होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के प्रशासक का कार्यभार किसने ग्रहण कर लिया है? तो नासा के हमारे प्रशासक हुआ करते थे, नाम इनका है जिम ब्रिडेनस्टीन, और अब इनके स्थान पर बिल नेल्सन नए प्रशासक बने हैं। तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय सेना के द्वारा किस राज्य में जो green solar energy harnessing plant है इसकी शुरुआत की गई? तो इसकी शुरुआत हुई है सिक्किम राज्य में, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। तो आईआईटी मुंबई के सहयोग से इसका निर्माण किया गया, वनेडियम आधारित बैटरी के ऊपर यह आधारित है। तो ऑप्शन बी यानी कि सिक्किम हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय समुद्री विज्ञान संस्थान हिंद महासागर में अपनी तरह की पहली परियोजना शुरू करने जा रहा है, तो इस परियोजना का नाम क्या है? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा इस परियोजना का नाम है जीनोम मैपिंग। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। उद्देश्य इसका क्या है? तो इसका मुख्य रूप से उद्देश्य है कि जो हमारे हिंद महासागर का क्षेत्र है यहाँ पर क्लाइमेट चेंज का प्रभाव क्या हो रहा है, यहाँ पर जो आपके पोषक तत्व हैं उनमें किस प्रकार के चेंज आ रहे हैं, या जो आपके पॉल्यूशन का लेवल बढ़ रहा है उसके लिए यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है। तो टोटल तीन साल का ये प्रोजेक्ट होगा, 25 करोड़ की लागत से इसको किया जाएगा, तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय सेना ने किस देश में किस देश से चार हेरॉन मानव रहित हवाई यान यानी कि जो हमारा अनमैन्ड एरियल व्हीकल होता है जिसे आप लोग ड्रोन के नाम से जानते हैं उसको लीज पर लिया है? तो ये हमने लिया है इजराइल से। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि चार हमने ड्रोन यहाँ पर इजराइल से लीज पर लिया है, तो ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश ने हाल ही में संशोधित आईएसए फ्रेमवर्क समझौते के तहत अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के ऊपर हस्ताक्षर किया है? तो इस देश का नाम है इटली। ये आपके चौरानवें देश के रूप में हस्ताक्षर किया था, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। हालांकि आपको ये भी ध्यान रखना है कि अब आपका पंचानवे नंबर का देश बन गया है किंगडम ऑफ डेनमार्क। तो इस साल चौरानवें देश के रूप में इटली ने हस्ताक्षर किया है और आपके डेनमार्क ने पंचानवे देश के रूप में हस्ताक्षर किया, तो सी यहाँ पर इटली होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ग्लोबल लाइट हाउस नेटवर्क में किस भारतीय कंपनी को शामिल किया गया? तो इस कंपनी का नाम है रिन्यू पावर। ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि डब्ल्यू का जो global white house light house network है, इसमें रिन्यू पावर को शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है कि भारतीय रेलवे ने किस वर्ष तक सभी ब्रॉडगेज रेलवे ट्रैक को 100 परसेंट विद्युतीकरण करने की घोषणा की है? तो ये आपका किया जाएगा वर्ष 2023 तक। कब तक? 2023 तक। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये घोषणा पहले से भी की जा चुकी है, एक बार इन्होंने फिर ये घोषणा की है कि दिसंबर 2023 तक हमारे जो भी यहाँ पर ब्रॉडगेज रूट होंगे उन सभी को इलेक्ट्रीफाइंग कर दिया जाएगा। तो बी होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के दूसरे लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट के दूसरे संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका जो उद्घाटन है वो आपके किया गया है हैदराबाद, सॉरी बेंगलुरु में। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। दरअसल जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय है वहीं पर इसका उद्घाटन किया गया, तो बी हो जाएगा हमारा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में स्पेस एक्स के किस प्रोटोटाइप रॉकेट में लैंडिंग के दौरान हो गया विस्फोट? तो इसका नाम है स्टारशिप एस एन नाइन। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट, यानी कि स्टारशिप ए एन नाइन में यहाँ पर विस्फोट हो गया था लैंडिंग के दौरान। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में मात्र 25 वर्ष की आयु में भारत की सबसे युवा महिला पायलट कौन बनी? तो इनका नाम है यहाँ पर आयशा अजीज। ये आपके जम्मू कश्मीर राज्य की हैं। ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं, ये हैं आयशा अजीज। मात्र 16 साल की उम्र में ये आपकी ट्रेनिंग लेने लगी थी और अब इनको यहाँ पर लाइसेंस मिल गया है, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में इसरो के द्वारा किस रॉकेट की सहायता से अमेजोनिया वन सैटेलाइट को लॉन्च किया गया? तो ये जो सैटेलाइट है इसको लॉन्च किया गया है P S L V C fifty one के द्वारा, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा आपके 28 फरवरी यानी कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के अवसर पर इसरो के द्वारा यहाँ पर अमेजोनिया वन नाम का सैटेलाइट जो कि ब्राजील का है इसको और इसके अलावा 18 अन्य को पैसेंजर सैटेलाइट को लॉन्च किया गया सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से। तो डी हो जाएगा यहाँ पर P S L V C fifty one correct. अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में किस देश के द्वारा उत्तरी सागर में जो विश्व का पहला ऊर्जा द्वीप है इसके स्थापना की घोषणा की गई? तो ये जो हमारा ऊर्जा द्वीप है इसका निर्माण किया जाएगा यहाँ पर डेनमार्क के द्वारा। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का ये द्वीप होगा और इससे आपके डेनमार्क देश को इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाएगी। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने किस बंदरगाह से तटीय शोध व्हीकल सागर अन्वेषका को लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया गया है चेन्नई पोर्ट से, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये हमारे शोध व्हीकल है, यानी कि समुद्र में शोध वगैरह के काम इससे किए जाएंगे। कोलकाता की टीटागढ़ वैगन्स नाम की एक कंपनी है जिसके द्वारा इसका निर्माण हुआ है, तो ये होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस पायलट की अगुवाई में भारतीय महिला पायलट टीम ने विश्व के सबसे लंबे वायुमार्ग से उड़ान को पूरा किया है? तो इसकी अगुवाई की थी जोया अग्रवाल ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो इसके दौरान टोटल 16,000 किलोमीटर की यात्रा की गई, जो कि अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को से शुरू हुई थी और उत्तरी ध्रुव के ऊपर से ये लोग पहुंचे थे बेंगलुरु। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। ये आप रूट देख सकते हैं, बिल्कुल पश्चिम अमेरिका में आपको मिलेगा सैन फ्रांसिस्को, यहाँ से यात्रा करके ये पहुंचे थे बेंगलुरु में। तो जोया अग्रवाल इसके हेड थी। ऑप्शन हमारा बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के प्रशासन के लिए एक 10 सदस्यीय समिति का गठन किया है? तो इसके आपके हेड होंगे आर एस शर्मा साहब, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो बस आपको ध्यान रखना है कि जो हमारे वैक्सीन की डिलीवरी की जाएगी उसी के संबंध में यहाँ पर एक 10 सदस्यीय कमेटी की समिति की निर्माण किया गया सरकार के द्वारा, जिसके अध्यक्ष बनाए गए आर एस शर्मा। अगला प्रश्न है कि पीएम मोदी के द्वारा कितनी लंबाई के डोभी दुर्गापुर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन को राष्ट्र को समर्पित किया गया? तो इसकी जो टोटल लेंथ है वो आपकी है 350 किलोमीटर। तो डोभी को ये दुर्गापुर से जोड़ेगी और पीएम मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। एक्सआरआईएल और गैस एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन लिमिटेड के द्वारा इसका निर्माण किया गया है, तो सी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 9 फरवरी 2021 को किस देश के होप प्रोब मिशन ने मंगल की कक्षा में प्रवेश किया है? तो ये जो होप प्रोब मिशन है ये आपके यूएई का है। पिछले साल यूएई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में बायो एशिया के 18वें संस्करण का कहां पर वर्चुअली आयोजन किया गया? तो बायो एशिया इस साल आपका हुआ है हैदराबाद में। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे 22 से 23 फरवरी तक इसका आयोजन किया गया था। मुख्य रूप से जो आपका ग्लोबल हेल्थ होता है, फार्मा का सेक्टर है या फिर मेडिसिन के क्षेत्र में जुड़ी हुई टेक्नोलॉजी है, उसके ऊपर फोकस किया गया था। विषय इसका था मूव द नीडल, तो ये काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, मूव द नीडल इसका विषय रहा था। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2023 में किस देश के द्वारा अपने पहले चंद्रमा मिशन के लॉन्च की घोषणा की गई? तो ये घोषणा कर दी है यहाँ पर टर्की ने, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। तो टर्की ने ये कहा है कि 2023 तक हम लोग यहाँ पर मून के लिए एक मिशन को लॉन्च करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर उसके लिए रोवर भी भेजेंगे 2030 तक, तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि मई 2021 में किस महासागर को पार करने वाला मेफ्लावर विश्व का पहला मानव रहित पोत बना है? तो इसने पार कर लिया है अटलांटिक महासागर को, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो आईबीएम कंपनी के द्वारा प्रोमियर के साथ में मिलकर के इसको डेवलप किया गया है। इसके ऊपर आपके सोलर पैनल लगे हुए हैं, इसमें आपका कोई व्यक्ति नहीं होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से ये आपकी चलती है। तो इंग्लैंड से इसने आपकी अपनी यात्रा शुरू की थी और अमेरिका में जाकर के इसने किया है पूरा, तो ये हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में रक्षा मंत्रालय के द्वारा कितने सैन्य उपकरणों के आयात पर प्रतिबंध लगाया गया? तो टोटल यहाँ पर 108 सैन्य उपकरणों के आयात पर प्रतिबंध लगा है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। इससे पहले पिछले साल 101 वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध लगा था और इस साल आपके टोटल यहाँ पर 108 वस्तुओं के आयात पर प्रतिबंध लगाया गया, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा कोरोना वायरस के भारतीय वेरिएंट को क्या नाम दिया गया? तो इसका नाम दिया गया है डेल्टा और कप्पा। अच्छे से याद रखिएगा, इस समय शायद डेल्टा प्लस हमारे देश में आने भी वाला है, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा जो यूके का आपका वेरिएंट था इसका नाम अल्फा रखा गया था। दक्षिण अफ्रीका का जो वेरिएंट था इसका नाम बीटा था। फिलीपींस का जो वेरिएंट था इसका नाम यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा थीटा दिया गया था। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस आईआईटी संस्थान ने एमबी टैग को विकसित किया है? तो इसे विकसित किया है आईआईटी रोपड़ ने, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में नासा ने किस ग्रह के लिए दो मिशन डाविंची प्लस और वेरिटास को लॉन्च करने की घोषणा की? तो ये जो दोनों मिशन होंगे शुक्र ग्रह के लिए लॉन्च किए जाएंगे, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, डाविंची प्लस यानी कि deep atmosphere Venus investigation of noble gases chemistry and imaging, ये इसका पूरा नाम है। वेरिटास की बात करते हैं तो इसका पूरा नाम है Venus emissivity radio science InSAR topography and spectroscopy. तो ये आपके वेरिटास का पूरा नाम है। तो फुल फॉर्म भी आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखेंगे। 2028 से 2030 के बीच में अमेरिका के द्वारा इसको लॉन्च किए जाने का प्रोग्राम है। अगला प्रश्न है कि भारतीय नौसेना का जो हाइड्रोग्राफिक सर्वेक्षण पोत है जिसका नाम है संध्यक, तो इसको कहां पर डीकमीशन किया गया? तो इसे डीकमीशन किया गया है विशाखापट्टनम में, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। 1980 में इसको नौसेना में कमीशन किया गया था और 2021 में लगभग 41 वर्षों के बाद में इसको विशाखापट्टनम में डीकमीशन किया गया।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस केंद्रीय मंत्री के द्वारा सेज प्रोग्राम और पोर्टल को लॉन्च किया गया? तो उस समय ये मंत्री थे, अब आपके कर्नाटक के राज्यपाल बन गए हैं। नाम है इनका थावर चंद गहलोत। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आपके जो बुजुर्ग होते हैं उनके लिए लॉन्च किया गया और सेज का मतलब होता है senior care ageing growth engine. तो ऑप्शन आपका ए थावर चंद गहलोत हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा किस राज्य में डीआरडीओ के आग से सुरक्षा के लिए कौशल विकास केंद्र का उद्घाटन किया गया? तो उत्तर प्रदेश में जो पिलखुआ है, कुमार विश्वास का जो आपका निवास स्थान है, वहां पर इसका उद्घाटन किया गया। ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस देश के द्वारा कृत्रिम सूर्य का परीक्षण किया गया? तो इसका परीक्षण किया है चाइना ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अब इसका पूरा नाम है ईस्ट और ईस्ट का फुल फॉर्म है experimental advance super conducting tokamak. तो चाइना के द्वारा टोटल आपके तीन कृत्रिम सूर्य बनाए जा रहे हैं, जिनमें से पिछले बार परीक्षण 2020 में हुआ था, जिसका नाम था H L two M tokamak. एक और बन रहा है जिसका नाम है H L two M reactor और ईस्ट का अभी परीक्षण किया गया है। तो ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस संस्थान के द्वारा भारत का जो पहला स्वदेशी ट्यूमर एंटीजन है जिसका नाम है S P A G nine, तो इसके लिए एस्पेगनाई ट्रेडमार्क प्राप्त किया गया। तो ध्यान रखिएगा इसे प्राप्त किया है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी ने। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। चलिए अच्छा नीचे कमेंट में जरा ये बताइएगा कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी कहाँ पर स्थित है, तो इसके बारे में नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस स्पेस एजेंसी के द्वारा साइबर टू इंस्ट्रूमेंट लॉन्च किया जाएगा? तो इसे लॉन्च करेगी यहाँ पर नासा। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो हमारे ब्रह्मांड में तारों की संख्या कितनी है, इसी के बारे में पता लगाने के लिए नासा के द्वारा इसको लॉन्च किया जाएगा। तो ए होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 5 जून 2021 को पीएम मोदी के द्वारा किस शहर से ई हंड्रेड पायलट प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया गया है आपके पुणे से, जो कि महाराष्ट्र का एक शहर है। ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अब ये प्रोजेक्ट है क्या? तो ध्यान रखिएगा भारत सरकार का जो टारगेट है कि 2025 तक वो 20% एथेनॉल को मिला देंगे पेट्रोल में, उसी के मद्देनजर इसको अभी यहाँ पर लॉन्च किया गया है। तो इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह है कि हमारे देश में एथेनॉल के उत्पादन और वितरण के लिए एक बेहतर नेटवर्क स्थापित किया जाए। तो बी होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस कंपनी के द्वारा निर्मित तीन A L H M K three helicopter भारतीय नौसेना में शामिल किए गए? तो इसका निर्माण किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड मुख्यालय इसका बेंगलुरु में है और इसके सीएमडी हैं आर माधवन।
अगला प्रश्न है कि जून 2021 में यूनाइटेड स्टेट के खाद्य और ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने किस बीमारी के इलाज के लिए बनाई गई एडुकानुमाब दवा को मंजूरी दी? तो ध्यान रखिएगा, ये दवा आपकी अल्जाइमर के लिए बनी है। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। और हर साल विश्व अल्जाइमर दिवस भी आपका 21 सितंबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, गूगल के द्वारा द फर्मिना केबल के द्वारा किन देशों को आपस में जोड़ा जाएगा? तो ध्यान रखिएगा, ये जो देश हैं इनमें से एक है अमेरिका, दूसरा आपका है ब्राजील। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये आप देख सकते हैं, अमेरिका से यहाँ पर ब्राजील को जोड़ा जाएगा, इसके अलावा अर्जेंटीना और उरुग्वे को भी जोड़ा जाएगा। इससे पहले मैंने आपको बताया था कि अमेरिका के द्वारा जो, सॉरी, गूगल के द्वारा जो इक्यूनो केबल रूट है, इसके माध्यम से पुर्तगाल को नाइजीरिया से और फिर आपके दक्षिण अफ्रीका से जोड़ा जाएगा। अगला प्रश्न है कि मई 2021 में मधेपुरा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव ने कितनी क्षमता के सौवें रेल इंजन का निर्माण किया है? तो इसकी क्षमता होगी 12000 हार्स पावर, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो बिहार के मधेपुरा में आपको लोकोमोटिव फैक्ट्री मिलेगी, जिसको फ्रांस की एल्स्टॉम के साथ में मिलकर के स्थापित किया गया है। इसी के द्वारा अभी सौवे रेल इंजन का निर्माण किया गया और इसकी क्षमता है 12000 हार्स पावर। एक हार्स पावर में आपका 746 वाट होता है। इसकी स्पीड 120 किलोमीटर पर हावर होगी और नाम इसका है वैग ट्वेल्व टू। तो ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। बाकी ये सारी हमारे देश में रेल इंजन की फैक्ट्रियां हैं जहां पर उनको बनाया जाता है, तो इनके बारे में भी आप लोग वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में डीआरडीओ ने किस राज्य में नौसेना के साथ मिलकर पहले एयर ड्राफ्ट कंटेनर सहायक एनजी का सफल परीक्षण किया है? तो इसका परीक्षण किया गया अभी आपके गोवा राज्य में, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, मुख्य रूप से इसका उद्देश्य है कि अगर हमारे सागरों में कोई भी जहाज चल रही है और उस तक किसी भी सामान को यहाँ पर पहुंचाना है तो इस सहायक एनजी एयर ड्राफ्ट कंटेनर के माध्यम से उसको पहुंचाया जा सकता है। अगला प्रश्न है कि भाभा परमाणु शोध केंद्र ने किस प्रकार के कैंसर के इलाज के लिए रुदेनियम प्लेक थेरेपी को विकसित किया है? तो इससे इलाज किया जाएगा आई कैंसर का, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो बार्क के द्वारा भारत में पहली बार इस थेरेपी को विकसित किया गया है और एम्स दिल्ली में आपके एक व्यक्ति का इससे इलाज भी किया गया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत में निर्मित किस मिसाइल के निर्यात को मंजूरी दी है? तो इस मिसाइल का नाम है आकाश। ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। और आपको ध्यान रखना है कि आकाश नाम की जो मिसाइल है ये हवा में मार करने वाली मिसाइल है, यानी कि सतह से आप हवा में किसी टारगेट को हिट कर सकते हैं। रेंज इसकी 50 किलोमीटर है और भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने भारत इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के साथ में मिलकर के इसका निर्माण किया है।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस आईआईटी संस्थान में हमारे देश का जो पहला टेस्टेड तिहान सिस्टम है इसको लॉन्च किया गया? तो इसे लॉन्च किया गया आईआईटी हैदराबाद में। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। तो उस समय जो हमारे शिक्षा मंत्री थे रमेश पोखरियाल निशंक जी, उनके द्वारा आईआईटी हैदराबाद में इसे लॉन्च किया गया, तो सी होगा आपका करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में भारतीय नौसेना ने किस रक्षा कंपनी के साथ 20 लेजर डैजलर गन्स की खरीद के लिए समझौता किया? तो ये समझौता हमने किया है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ में। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अब ये गन आपकी काम क्या करती है, तो ध्यान रखिएगा ये हमारी एक प्रकार की गन है जिसको अगर आप लोग किसी व्यक्ति के ऊपर फायर करते हैं तो उससे वह व्यक्ति चौंधिया जाएगा, यानी कि इसकी लाइट काफ़ी तेज होती है जिससे व्यक्ति यहाँ पर देखने में सक्षम नहीं होगा। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में पीएम नरेंद्र मोदी ने कितने राज्यों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी? तो इसकी आधारशिला टोटल छह राज्यों में रखी गई है। ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ये छह हमारे स्थान कौन-कौन से हैं, देखिए मध्य प्रदेश का इंदौर है, गुजरात का राजकोट है, तमिलनाडु का चेन्नई है, झारखंड का रांची है, त्रिपुरा का अगरतला है और यूपी का है लखनऊ। तो मुख्य रूप से उद्देश्य ये है कि 12 माह के अंदर बुनियादी सुविधाओं के साथ में इन सभी स्थानों पर 1000 घरों का निर्माण किया जा सके। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने नाभिकीय संलयन रिएक्टर के स्टार ने एक नया रिकॉर्ड स्थापित किया है? तो इसका निर्माण किया है दक्षिण कोरिया ने। किसने? दक्षिण कोरिया ने बनाया है। तो ये भी हमारा एक प्रकार का कृत्रिम सूर्य ही है, यानी कि जो चाइना ने बनाया है उसी प्रकार से दक्षिण कोरिया ने इसका निर्माण किया है और सूर्य की तुलना में इसने आपके 6.6 गुना टेम्परेचर को यहाँ पर अचीव किया। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में फ्लीट अवार्ड समारोह में किस शिप को बेस्ट शिप का अवार्ड दिया गया? तो ये पुरस्कार मिला है आईएनएस सह्याद्री को, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। इसके अलावा आईएनएस कमोर्ता को मोस्ट स्प्रिंटेड शिप का पुरस्कार मिला और आईएनएस किल्टन के साथ साथ आईएनएस खुकरी को बेस्ट कार्वेट का अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में चीन ने सेंजाओ 12 ह्यूमन मिशन के तहत कितने एस्ट्रोनॉट को स्पेस के लिए लॉन्च किया? अब इसमें लोग कंफ्यूज होते हैं, उनको लगता है मिशन में 12 है तो टोटल 12 लोग भेजे होंगे, लेकिन यहाँ पर केवल 3 लोग भेजे गए हैं। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में हमारे देश के किस राज्य में विश्व का जो पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित रबड़ है इसके पौधे को लगाया गया? तो ये जो पौधा है उसको लगाया गया है असम राज्य में। ऑप्शन हमारा डी होगा यहाँ पर करेक्ट। तो इस प्रकार से साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ साथ डिफेंस से जुड़े हुए जो भी करंट अफेयर थे उनको हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। अगर आपने पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा है तो फिर आप नीचे कमेंट में टाइप करिएगा yes I can do it. तो इसी प्रकार से टॉपिक वाइज करंट अफेयर के जो अन्य वीडियो हैं वो भी आपको मिलते रहेंगे, तो उन्हें भी आप लोग इसी प्रकार से ध्यानपूर्वक देखते रहिए। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।